तो हेलो गाइस, कैसा आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं लास्ट रूल सर्वाइवल। तो दोस्तों ये इस सर्वर का लास्ट वीडियो है, क्योंकि अब इस सर्वर से जाने का समय आ गया है। तो इसीलिए जिस तरह से इस सर्वर की स्टार्टिंग हुई थी और आज जिस तरह से इस सर्वर का एंड हो रहा है, उस हिसाब से आप लोग देख लो कि हमने मतलब कितनी मेहनत की है इस जर्नी में और कितनी ज़्यादा रेड की है। और एक से बढ़कर एक जितने भी प्लेयर थे इस सर्वर में, ज़्यादातर अधिकतर चाइनीज के बेस थे, सभी को हमने इस सर्वर से निकाल दिया है, मतलब कि उनके बेस रेड कर दिए थे। और अंत में जीत हमारी हुई है, एक नंबर पे विनर अभी हम ही हैं, पॉइंट के मामले में भी, लूट के मामले में भी। और ये एक बात और है कि हमारे बेस पे किसी ने भी ट्राई नहीं की है रेड की बाद में, ठीक है। मतलब जब तक लकड़ी का था तब तक बाहर बाहर एक दो बॉम्ब लगा दिए तो लगा दिए, लेकिन जब से हमने आयरन का किया है ना, अभी लास्ट के जब रेड का टाइम चला, तब हमारे बेस पे किसी ने भी आके ट्राई नहीं की। इतनी हिम्मत किसी प्लेयर की नहीं हुई, ना कोई लीजन की हुई। जबकि और जितने भी बेस है, चाहे से वो टाइटेनियम के भी है, लेकिन वो आधे अंदर तक ड्रिल हो चुके हैं, ठीक है। लेकिन हमारे बेस पे आने की किसी की हिम्मत नहीं हुई थी। अब ये तो यार देखो आपके भाई का पावर है कि लोग डरते हैं या फिर खुद ही नहीं आते यार, मुझे नहीं पता। तो दोस्तों यार शायद मुझे तो ये लगता है कि जितने भी बंदे इस सर्वर में खेल रहे थे ना, उन्हें खुद को पता चल चुका था कि मेरे पीछे आप सभी का सपोर्ट है, इसलिए अगर मैं हारूंगा तो फिर उसके बाद आप सब साथ देने आओगे, इसलिए शायद कोई इतनी हिम्मत ही नहीं किया कि मेरे बेस पे एक भी बॉम्ब लगाए। तो अभी मैं आप सभी को लास्ट में लूट दिखा रहा हूँ, क्योंकि उसके बाद में सर्वर ख़त्म हो जाएगा। लास्ट की लूट देखकर ही आप सभी को पता चलेगा कि हमारे पास में कितनी लूट हुई थी और हमने कितनी मेहनत की थी। टोटल पॉइंट आप लोग देख लो और कितनी स्टील भरी हुई है हमारे बेस में। हाँ यह है कि टाइटेनियम अब 800 के लगभग ही रह गई है, लेकिन यह है कि हमने टाइटेनियम की भी फार्मिंग काफ़ी ज़्यादा की थी यार, आप लोगों ने खुद ने देखा था, 4000 से ज़्यादा टाइटेनियम थी शुरुआत में। अब दोस्तों एक बात और मैं आप सभी को कहना चाहता हूँ कि आज का वीडियो है ना लास्ट तक देखना, क्योंकि आगे आपके लिए एक सरप्राइज़ है, ठीक है। तो इसलिए बस पूरा देख लेना, एक सरप्राइज़ आएगा आप सभी के सामने। तो टोटली यहाँ पे पूरी स्टील देख लो दोस्तों कितनी सारी हो चुकी है हमारे पास में। हमने काफ़ी ज़्यादा कंपोनेंट्स भी डिस किए थे, क्योंकि हमारे पास में काफ़ी सारे कंपोनेंट्स थे, तो उससे भी हमें इतनी स्टील मिली। और दूसरी बात, रेड में भी हमें स्टील मिली है। रेड में यह है कि तीन तीन हज़ार भी स्टील हमें मिली है, लेकिन वो सारी मेहनत हमारी है, चाहे हम रेड करें या फिर कंपोनेंट्स डिस करें या फिर फार्मिंग करें। वैसे यह है कि मैंने फार्मिंग करके भी एस कर मैंने एक हज़ार स्टील कच्ची इकट्ठा की थी, तो वो भी है यार इसी में ही। अब दोस्तों मैं बोलता भी जा रहा हूँ और आप सभी को लूट दिखाता भी जा रहा हूँ, ठीक है। मतलब लूट का नाम तो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ ये कि जितनी लूट है वो सारी मैं आपको अब दिखा रहा हूँ। वैसे यार दोस्तों एक बात यह है कि जब हमने ये बेस बनाया था ना, इसमें हमने इतनी ज़्यादा सीलिंग डाली थी और इतनी ज़्यादा वाल डाली थी कि भाई कोई भी बंदा रेड ना कर पाए। लेकिन हमें नहीं पता था कि कोई बंदा इतनी हिम्मत ही नहीं करेगा कि हमारा बेस पे बॉम्ब आके लगाए। मतलब कोई आया ही नहीं यार बोलो रेड का टाइम शुरू होने के बाद में।
तो यहाँ पे भी हमने लूट रख रखी है, सारी लूट मैंने सेट की है, ठीक है। मतलब पूरी लूट मैंने सेट करके रख दी है, नहीं तो ऐसे तो क्या पूरा एक तरह से मतलब कचरा फैला हुआ था, क्योंकि रेड करके हम लोग आए थे ना तो लूट यूं ही भर दिए थे पूरी की पूरी। तो अब मैंने पूरी लूट सेट कर दी है ताकि आप लोग मतलब ठीक से देख लो। देखो हमारे पास में वुड भी कितनी ज़्यादा हो चुकी है और स्टोन भी देख लो, पूरा बेस स्टोन से अपग्रेड भी कर दिया था। उसके अलावा ये स्टोन हमारे पास में रखा हुआ है, ये फ्लेयर गन भी रखी हुई है, इसको मैं निकाल लेता हूँ यार, फ्लेयर गन यहीं पर चला देता हूँ मैं, ठीक है। अब ये है कि अपने घर के टॉप फ्लोर पे आके ड्रॉप गिर जाएगी। आप लोग हमेशा ये सोचते होंगे दोस्तों कि मतलब फ्लेयर गन अगर आपके पास में आ गई तो आप बाहर जाके चलाओगे, ये सोचते होंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप घर के अंदर से भी चलाओगे ऊपर की साइड मुँह करके तो बेस के टॉप फ्लोर पे आके ड्रॉप गिर जाएगी, ठीक है। चलो तो अभी ऊपर से हम लोग नीचे की साइड में चलते हैं, ओके। और यहाँ की मैंने आपको सारी लूट तो वैसे दिखाई दी है, तो अभी बाहर की साइड में चलते हैं क्योंकि बाहर की साइड में मुझे काम है अब। तो दोस्तों अभी मैं आ चुका हूँ बेस में बाहर की साइड में, मतलब पूरा बाहर नहीं जाना है मुझे, मुझे जाना है ऊपर, मतलब कि हमारे बेस के टॉप फ्लोर पे, क्योंकि मैंने अभी एक तो फ्लेयर चलाई है तो वहाँ पे ड्रॉप भी आके गिरेगी। दूसरी बात अभी क्या है, एक सरप्राइज जो मैंने बताया ना आप सभी को कि आप सभी के लिए एक सरप्राइज है, तो वो भी करना है मुझे, तो इसलिए ऊपर की साइड में ही चलते हैं, ठीक है। अब देखो मैंने रास्ता कैसे कैसे बनाया है, वैसे ये रास्ते मैंने नहीं बनाए, ये एसके ने बनाया। हालांकि ये है कि मैंने रास्ते देखे थे कि हाँ यहाँ से यहाँ होना चाहिए, ठीक है। तो मतलब हम दोनों ने अपनी समझ से ये रास्ते बनाए हैं ताकि अगर रेड भी होने लगे ना तो हमें किसी भी तरह की कोई मुश्किल नहीं आए, और कोई बंदा अगर रेड करने वाला है तो उसको अंदर आने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ा है, क्योंकि हमने रास्ते काफ़ी घुमा फिरा के मतलब ये फोल्डिंग लगाए हैं और रास्ते भी काफ़ी घूमे फिरे हुए हैं। चलो तो अभी वैसे तो हमारे घर की ऊंचाई ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोगों ने देखा कि मतलब जो आयरन का फोल्डिंग है वहाँ तक आने में मुझे कितना टाइम लगा है, क्योंकि घूम फिर के आया हूँ ना मैं दोस्तों यार, रास्ते हमने बनाए ही ऐसे ही थे। तो दोस्तों अब यहाँ पे मतलब एस के बोल रहा था कि ये जो रूफी है ना इसका कोई काम नहीं रहा है, क्योंकि जब शुरू से अभी तक कोई रेड करने नहीं आया तो अब तो कौन आएगा, क्योंकि अब तो सर्वर ही क्लियर हो चुका है। तो इसलिए मैं ये शूटिंग एरिया तोड़ रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद ये शूटिंग एरिया तोड़ेंगे और फिर हम लोग अपने बेस को पूरा स्टील का करेंगे आज इस सर्वर में, ठीक है। ये कोई सोशल सर्वर नहीं है, कुछ बंदे कमेंट करते हैं यार कि सोशल सर्वर खेल रहे हो, भाई सोशल नहीं है, रैंक ग्लोबल सर्वर है। और साथ ही साथ मैं बता दूं डुओ जर्नी है, ठीक है, किसी की मदद नहीं ली है, तो हमारी पूरी मेहनत है, इसलिए कोई मजाक नहीं चल रही है। तो मैं पूरा अपग्रेड करके दिखाऊंगा, क्योंकि हमारे पास में है ना अभी हम ये सोच रहे हैं कि मतलब जितनी स्टील है ना उससे अपने बेस को लास्ट में अपग्रेड कर देते हैं यार एक बार, उससे हमारा बेस और भी अच्छा लगेगा। और वैसे भी इस स्टील का क्या होगा, सर्वर ख़त्म होते ही सारे स्टील चली जाएगी, तो उससे अच्छा है बेस को अपग्रेड कर दे, चाहे से दस मिनट के लिए ही सही। अब दोस्तों शुरू में जब मतलब रेड का टाइम शुरू होने वाला था ना, उससे पहले हम लोग इस बेस को पूरा कंप्लीट कर दिए थे। तब हम लोग ये सोच रहे थे कि ऊपर शूटिंग एरिया बनाए या ना बनाए, लेकिन हमें एक डर था कि यार हो सकता है कि हमारा बेस टाइटेनियम का है लेकिन फिर भी कोई रेड कर दे, क्या पता कोई मतलब लीजन भी खेल रहा है इस सर्वर में, तो वो इतनी तैयारी कर रखा हो, इतने बॉम्ब बना रखा हो कि हमारा बेस रेड कर दे यार, हो सकता है। इसलिए हमने फिर शूटिंग एरिया बनाया था, मतलब एसके ने बनाया था सोच समझ के कि अगर रेड होने लगेगी तो फिर हम लोग यहीं से फाइट लेंगे, इसलिए फिर हमने ये बनाया था। चलो तो यहाँ पे अब एक्स्ट्रा सीलिंग है, इसको तोड़ देता हूँ मैं, एक एक सीलिंग हटा देता हूँ। यहाँ पे देख लो दोस्तों आप लोग की ड्रॉप भी आके गिर चुकी है। अब दोस्तों इस बेस की खास बात यह है कि मतलब अगर आप ऊपर से इसको ड्रिल करना शुरू करोगे, मतलब कि ऊपर से बॉम्ब लगाना शुरू करोगे और आपको लूट रूम में जाना है इस बेस के, तो आपको पाँच सीलिंग तोड़नी पड़ेगी, ठीक है। ये खास बात है इस बेस की। और पांच सीलिंग मतलब लगभग आयरन की ले लो आप, आयरन की कोई नहीं तोड़ सकता है। और हमने तो मतलब ऊपर से आयरन की और अंदर से स्टील की कर रखी है और उससे अंदर टाइटेनियम की कर रखी है, तो कोई बंदा क्या पूरा लीजन भी रेड नहीं कर सकता वैसे तो यार, क्योंकि अगर कोई लीजन पूरी तैयारी करता है ना और उसके बाद रेड करता है ऐसे बेस पे, तो उसकी ये है कि मतलब सारे बम उसके पूरे ख़त्म हो जाते हैं, जितने भी उसने तैयारी की है पूरे सर्वर में, वो सारे के सारे बम ख़त्म हो जाएंगे इस बेस पे, ये मैं कह सकता हूँ यार, क्योंकि काफ़ी पावरफुल बेस है हमारा। हमने कोई बिना सोचे समझे नहीं बनाया, इसको काफ़ी सोच समझ के बनाया है और इसको बनाने में हमें काफ़ी टाइम लगा है। कई बार हमने इसको तोड़ तोड़ के सही किया है, जो स्टेकिंग डाल रखी है ना इसमें हमने, उनमें कई बार मिस्टेक रही है, उनको काफ़ी बार सही किया है। चलो तो अभी पूरी की पूरी स्टील में निकाल लेता हूँ। देखो इतनी स्टील चाहिए टोटल और इतनी स्टील अपने पास में है। शूटिंग एरिया मैंने तोड़ ही दिया, वो क्या है शूटिंग एरिया की वजह से फालतू में स्टील ज़्यादा लग रही थी और मतलब उस चक्कर में बेस भी पूरा अपग्रेड नहीं हो पा रहा था। चलो तो अभी अपना जो बेस है वो पूरा स्टील का होने वाला है दोस्तों। मैं ये स्टील और निकाल लेता हूँ, वैसे स्टील अपने पास में बचेगी मुझे पता है। ओके तो यहाँ पे हमने अपना पूरा बेस स्टील का कर दिया है दोस्तों ग्लोबल रैंक सर्वर में, ठीक है। अब हम लोग चलेंगे बाहर और बाहर जाके देखेंगे कि अपना बेस कैसा दिखाई दे रहा है यार। अब दोस्तों वैसे तो मेरा हमेशा से एक सपना था कि मतलब एक ठीक ठाक बेस हो अपना और उसको मैं ना मतलब ऑफिशियल सर्वर में पूरा स्टील का करना चाहता था, शुरू से एक ये सपना था मेरा। और उसके बाद मैंने कई बार बड़े बड़े बेस बनाए, उनको पूरा आयरन का तो कर लिया था हमने, इतनी मेहनत तो कर ली थी, लेकिन स्टील का मैं कभी नहीं कर पाया। अब देख लो अभी इस सर्वर में हमारा बेस भी बड़ा है और साथ ही साथ आज वो सपना पूरा हो चुका है कि मैंने इसको स्टील से अपग्रेड भी कर दिया है, और वो भी डुओ जर्नी में है, कोई लीजन जर्नी में नहीं या टीम जर्नी में नहीं, डुओ जर्नी में मैंने पूरा बेस इतना बड़ा अपग्रेड कर दिया है। तो जो मैं बड़ा वाला बेस बनाता था ना पहले, शायद हो सकता है कि अगर पूरा लीजन इतनी मेहनत करे हमारे जैसे तो वो बड़ा वाला बेस भी पूरा अपग्रेड हो सकता है यार स्टील से। तो दोस्तों यही आप सभी के लिए सरप्राइज था कि मतलब पूरा बेस मैं स्टील का करके दिखा था आप सभी को। तो देख लो ग्लोबल रैंक सर्वर में मैंने स्टील का बेस कर दिया है और विनर है एस के, ठीक है ना, मतलब ये एस के की आईडी है पी जी आठ सौ, जो कि मतलब विनर है इस सर्वर का, सबसे ज़्यादा पॉइंट उसी के पास है तीन सौ तीस के लगभग। और मैंने मतलब उसकी कैबिनेट में सारा पॉइंट डाल दिया है, पॉइंट मुझे नहीं चाहिए, मैंने बोल दिया था पहले ही।
अब वैसे तो दोस्तों देखो हम दोनों ही ऐसे हैं कि हम में पॉइंट के लिए कोई लड़ाई हुई ही नहीं आज तक, और अभी इस सर्वर में भी नहीं हुई, क्योंकि एस के ने भी ये बोल दिया था भाई पॉइंट मुझे भी नहीं चाहिए क्योंकि मेरी भी ये नई आईडी है, मतलब नूब आईडी है, और साथ ही साथ मेरी भी नूब आईडी है, तो दोनों को पॉइंट नहीं चाहिए थे। लेकिन फिर उसके बाद कोई और को थोड़ी देंगे पॉइंट, एनिमी को थोड़ी देंगे, तो इसीलिए फिर उसके बाद हमारा जो मेन बेस था इसमें कैबिनेट एस के की थी, तो मैंने उसी में पॉइंट डाल दिए पूरे के पूरे, इसलिए एस के का नाम एक नंबर पर आ चुका है। तो दोस्तों ये था हमारा पूरा बेस जो कि आप लोग देख सकते हो, मतलब अंदर अंदर का पूरा ये स्टील से अपग्रेड हो चुका है, बाहर का शूटिंग एरिया स्टोन से अपग्रेड है, तो एक तरह से जो सपना था वो पूरा हो चुका है। वैसे बाहर की जो शूटिंग एरिया है उसको हम स्टील से भी अपग्रेड कर सकते हैं, इतना आयरन भी रखा हुआ है, लेकिन फिर मैंने नहीं किया। तो बस एक तरह से इस सर्वर में हमारा सपना पूरा हो गया, स्टील का बेस करना था वो कर दिया हमने, और साथ ही साथ ये जर्नी हमने जीत ली है, ठीक है, डुओ जर्नी में। तो बस यार दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आज के ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। इस वीडियो पे 500 लाइक का एम रखा है मैंने, और वो यार आपको पूरा करना ही है क्योंकि हमने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है डुओ होकर भी। और दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार जल्दी से अब तो सब्सक्राइब कर दो यार, क्योंकि देख लो अब तो हमने मतलब एक अच्छा गेम प्ले आप सभी को दिखाया है। तो बस यार दोस्तों हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए good bye and take care.